नमस्कार मित्रों, मैं हूं Narendra gav wallah यूट्यूब चैनल से, और हम कृषि फार्मिंग के विषय में, dairy farming के विषय में नए नए खोज, नए नए जो हमारा अनुभव है बाल्यावस्था से लेकर आज तक का, वो अनुभव हम आप सभी के बीच में, आ, बीच में लेकर आए हैं और आते रहेंगे। और जो हमारा अनुभव है उस अनुभव को हम बच्चों तक पहुंचाने के लिए यह हमारा प्रण है और पहुंचाएंगे। थोड़ा सा तकनीकी खराबी है हमारे मोबाइल, तो डे, हाँ, dairy farming के लिए बात कर रहे थे। dairy farming के जो छोटे किसान हैं और बड़े किसान हैं, हम दोनों के लिए कह रहे हैं। बड़े किसान हैं तो हम यह कहना चाह रहे थे कि जो पशु हम गाय रखे हैं, भैंस रखे हैं, बकरी रखे हैं, वो जब बच्चा देती है, जब ब्याती हैं, तो उनके अंदर सबसे बड़ी दो बीमारी, ज़्यादा दूध देने वाली के लिए 2 लीटर से ज़्यादा दूध देने वाली, 3 लीटर, 4 लीटर, 5 लीटर, 6 लीटर, 10 लीटर दूध देने वाली पशुओं के अंदर दो बीमारी आ जाती है। हम आपको बता दें कि वह दो बीमारी क्या है। पहली बीमारी है तो है कि वो उनका कैल्शियम का कम हो जाना, कैल्शियम का कम हो जाना और फास्फोरस की कमी हो जाना। पशु भोजन छोड़ देता है, पशु भोजन छोड़ देता है, चाहे गाय हो या भैंस हो। तो हम क्या करते हैं, हम डॉक्टर को बुलाते हैं। वो इमरजेंसी क्या करता है कि वह कैल्शियम चढ़ा देता है नस के माध्यम से, 1 लीटर आधा लीटर जितना उसका शरीर एग्जॉप्ट कर ले, एक्सेप्ट कर ले, उतना वो कैल्शियम चढ़ा देता है। पशु स्वस्थ हो जाती है, पशु खाने लगती है। लेकिन अब उसके बाद हम तो दूध तो रोज दूह रहे हैं, उसके लिए हमें कैल्शियम तो रोज चाहिए, कंटिन्यू कैल्शियम चाहिए। तो कंटिन्यू कैल्शियम के लिए दो घटक हैं। पहला घटक है लिक्विड फार्म, टेबलेट फार्म और, अ, तरल, जैसे मान लीजिए कि वाटर। डॉक्टर आते हैं इमरजेंसी के लिए है, वाटर चढ़ा दिए, पानी चढ़ा दिए। दूसरा है कंटिन्यू चलने के लिए उन्हें रोज कैल्शियम चाहिए। 5 लीटर से 10 लीटर दूध देने वाली पशु के लिए, 10 लीटर दूध देने वाली पशु के लिए रोज कैल्शियम चाहिए। तो रोज कैल्शियम हम कहाँ से दें? 600 रुपया लीटर, 500 रुपया लीटर का कैल्शियम मार्केट में आता है। जो बड़े किसान हैं वो तो दे लेते हैं, लेकिन बहुत सारे मिनरल्स चाहिए, कैल्शियम चाहिए, फास्फोरस चाहिए, तो इतना कॉस्टली पड़ जाता है। उन्हें हरा चारा चाहिए। बड़े पशु इसीलिए लाश में चले जाते हैं।
तो हम यह कहना चाह रहे थे कि जो औषधि का घटक है वह अपने घर पर बनाए और पशुओं को खिलाए और पशु सदा स्वस्थ रहे और दूध की नदियां बहाएं। वह घटक क्या है? वह घटक है चूना। पांच रुपए का चूना में वो पावर है कि आपको कभी कैल्शियम मार्केट से खरीद कर देना नहीं पड़ेगा। सिर्फ पांच रुपया, आपने सही सुना, सिर्फ पांच रुपया। वो कैल्शियम चूना एक नंबर का, चूना एक नंबर की कैल्शियम पाई जाती है जो नेचुरली है, जो प्रकृति ने हमें दी है और साइंटिस्ट के माध्यम से जो कैल्शियम बनाया गया है, वो कैल्शियम अगर हम देंगे तो वो कैल्शियम महंगा पड़ेगा, कॉस्टली पड़ेगा, कंटिन्यू हम नहीं दे पाते। कभी किसी कारणवश उन्हें खाद्य पदार्थ, उन्हें हरा चारा, उन्हें भूसा देते देते हम थक जाते हैं। हम उनके लिए कैल्शियम मार्केट से हम कहाँ से लेकर आए? तो हम कहते हैं कि जो हमारी प्रकृति ने हमें दी है कैल्शियम, उस कैल्शियम का हम प्रयोग करें, उस कैल्शियम को हम खिलाएं। तो चले चलिए हम आपको ले चलते हैं कैल्शियम बनाने। ये बाल्टी है मित्रों, ये बाल्टी है, इसमें एक लीटर पानी डाल देना है। देखिए, इसमें एक लीटर पानी डाल देना है और एक लीटर पानी में ये पांच रुपए का चूना है। देख लीजिए, ये पांच रुपए का चूना है। इस चूने को हम इसमें डाल देंगे और तब तक छोड़ देंगे जब तक यह चूना उबलना न शुरू हो जाए। हमने इस चूने को डाल दिया, अब यह उबलना शुरू होगा। इसको हिलाकर हम रख दिए। चूने को हमने डाल दिया, चूना उबलता रहेगा तब तक आगे बात कर लेते हैं। पशु के पास जब कैल्शियम की कमी हो जाती है तो उसका लक्षण क्या है हम आपको बता दें। कैल्शियम तभी कमी होगा जब गाय बच्चा देगी। बच्चा देते ही हम गलती कर देते हैं कि जैसे ही गाय बच्चा दी, खेड़ी गिराई, उसके बाद हम उसका जो पेउस दूहते हैं पूरा दूह लेते हैं। पहला चीज कि हम उसका पूरा पेउस न दूहें, थोड़ा थोड़ा करके उसी पेउस को हम तीन बार में निकालें। अगर वो पशु, हम ये आंकड़ा मिला लें कि पशु अगर उसके थन में पांच लीटर पेउस है तो उसके थन से हम दो ही लीटर पेउस निकालें। दो घंटा बाद फिर दो लीटर निकालें, कुछ खिला पिला कर, फिर दो चार घंटा बाद फिर दो लीटर निकालें, फिर कुछ खिला पिला के फिर छह घंटा बाद फिर निकालें। ऐसे करके हमें एक एक हफ्ते तक ऐसा ही करना होगा, क्योंकि पशु खुलकर खा नहीं पाती, पेट में दर्द होता है, पीर आती रहती है।
कचरा भरा रहता है। जब तक पेट से उसके गर्भाशय से कचरा साफ नहीं हो जाएगा तब तक पीर आती रहेगी, पशु खुलकर भोजन नहीं करेगा। जब खुलकर भोजन नहीं करेगा तो कैल्शियम नहीं बना पाएगा। तब तक ये कैल्शियम हमारा ये पक रहा है, तब तक हम आपको आपसे कुछ बात कर लें कि उसका लक्षण क्या है, उस विषय पर बात कर रहे थे कि पशु भोजन पहला छोड़ देगा, कैल्शियम के कमी होने पर भोजन छोड़ देगा और पशु लंगड़ाने लगेगा, लटपटा कर चलने लगेगा, ऐसे ऐसे लटपटा के। तीसरा लक्षण क्या है कि पशु अगर बैठ गई तो उसके पास यह शक्ति नहीं रहेगी कि हम उठ जाएं। अगर मान लीजिए कि पशु चल फिर रहा है, वो सिर्फ भोजन छोड़ा है, तो उसे समझ लीजिए कि उसे कैल्शियम की कमी है। तो उसको हम क्या करें, इमरजेंसी आ गई तो हमें डॉक्टर बुलाएंगे, तो डॉक्टर बुलाएंगे, उसे हम कैल्शियम डॉक्टर चढ़ाएगा, पशु उठकर खड़ी हो जाएगी, भोजन करने लगेगी। तो उसके बाद हमारा ये घटक पककर तैयार हो गया जो हमने चूना बनाया था। बच्चे थोड़ा सा लकड़ी दीजिए, तो मोटी लकड़ी दीजिए, इसको हिलाना है। तो ऐसा करें हम कि इसकी नौबत ही न आए। अगर पशु गाभिन हो गई तो उसे ये चूना देते रहेंगे हम कंटिन्यू सब दिन, तो पशु हमारा बिल्कुल स्वस्थ रहेगा, सदा स्वस्थ रहेगा, ना ही कभी पेट में कीटाणु पड़ेंगे, किरिंग जो पड़ते हैं कृमि, जिसे हम डिवार्मिंग करते कहते हैं, इंग्लिश में डिवार्मिंग कहते हैं, डिवार्म कहते हैं, वार्म कहते हैं, और अलग अलग जगह अलग अलग भाषा बोली जाती है। हमारे यहाँ सीधा कृमि कहते हैं। पेट में कृमि हो जाने से पशु भोजन करना छोड़ देता है, पशु कम खुराक लेती है तो दूध भी कम देगी, जायज है। और जो खुराक हम देते हैं वो कृमि खा जाती है, तो उसमें धात बन ही नहीं पा रहा है तो दूध कहाँ से बनेगा। तो इसलिए कि हम अगर ये चूना तो कैसे देना है, इसके देने के विधि हम आपको बताते हैं। एक पाव चूना आधा लीटर पानी में भिगो दीजिए, उबल कर तैयार। देख लीजिए, हम आपको दिखा दें, चूना हमारा बिल्कुल उबल कर तैयार, एकदम दिख नहीं पा रहा है, एकदम भाप निकल रहा है। अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम एक लीटर पानी डाल देंगे। और पानी लाओ बाबू।
अब इसमें कम से कम एक पाव चूना में पांच लीटर चार लीटर पानी, सॉरी, चार लीटर पानी आप डालिए और डालकर मिला दीजिए। चूना हिला दीजिए और हिलाने के बाद चूना को ढककर किसी ऐसे पात्र में रखिए कि जो छोटा मुंह का हो, ढकने लायक हो। हम उस चूने को ढक दें और ढकने के बाद एक लीटर हमने इसमें पानी डाल दिया। अब ये रात भर जब रह जाएगा ऐसे ही चूना, तो ये चूना नीचे बैठ जाएगा और पानी ऊपर आ जाएगा। तो इसमें से क्या करना है कि एक गिलास सच्चा पानी ले लेना है और एक गिलास पानी को गाय के भूसे में, गाय के हरा चारा में, गाय के खली में, गाय पीने वाली पानी में मिलाकर उसको किसी तरह से पिला दे, खिला दे। अगर ऐसा हम करते रहेंगे तो गाय दूध की नदियां बहाएगी। यह मेरा वादा है और यह मेरा दावा भी है। हमने 100 परसेंट यह कार्य करके देख चुके हैं, यह घटक देकर दे चु, देख चुके हैं। 100 परसेंट रिजल्ट मिला है इसका 100 परसेंट। आपको बता दें कि गाय के पेट में ना ही कभी कृमि पड़ेंगी, गाय की ना ही फास्फोरस की कमी पड़ेगी, ना ही कैल्शियम की कमी पड़ेगी। गाय अच्छा भोजन उठाएगी, गाय अच्छी दूध देगी, बच्चे से प्यार करेगी और हमसे भी प्यार करेगी। ऐसे वीडियो आगे भी हम लाएंगे। आपसे निवेदन है कि वीडियो अगर यह पसंद आया होगा, पाँच रुपया में खिला कर देखिएगा। अगर गाय आपकी स्वस्थ हो जाए तो मुझे लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सिर्फ एक वोट चाहिए आपसे। धन्यवाद।